हेलो दोस्तो नमस्ते कैसे हैं आप लो असा करती हूं सब अच्छे ही हुंगे आज मैं फिर आप लोग के बीच में आ गई हूं एक। छोटी एची रेसिपी लेके जो है पनीर के पराठे आज में बनाने जा रही हू propri wasn't it अब लोग विडियो में बने रहे और देखते रहए यह है यह मैंने दो ब् fdaий ले लिये है अपने इसाबसेसर ले लिए आपको चितना खाने के लोगई उसे ले लिये हैं और यह है अ यह बटर फ्रेज में रखे थे पूरा जम गया है इसको मैं अभी थोड़ा से गला लूँगी दिखिए अभी दो तीम चम्मच मैंने इसमें आटे में दे दूँगी मैं आपको दिखाती हूं पहले इसको पिखला लू अब मैं इसको थोड़ा लेती हूं तो भी आटे में यह मीलेगा ठंड़ भी वह थे और फ्रीज में भी रखा था कि पुरा टाइट हो गया है लुखी यह बिरा गल रहा है कि यह स्वादनुसार मैं नमक डाल देखती हूं थोड़ा सा और यह है बटर इसको में दो तीन चम्मच डाल देखती हूं तक इससे थोड़ा आठा सॉफ्ट रहेगा और पराठा खाने में अच्छा लगेगा आप लोग चाहें तो दे सकते नहीं तो आप लोग ऐसे भी बना सकते यह गेहूं के आठे हैं गेहूं के आठा यह ऐसे खाना चाहिए मैंने इसमें बटर डाले हैं आप लोग चाहें तो इसमें घी भी दे सकते हैं और रिफारिंट भी दे सकती हैं अब मैं आटा को अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी डालके गुथ लूँगी अब उतने के बाद इसको बिश मिनट के लिए छोड़ दूंगी तब तक मैं पनीर की तैयारी करूंगी देखिए दोस्तों यह हैं 200 ग्राम पनीर यह चार प्याज चार प्याज है दो तिन मिर्ची हैं मिर्ची अपने हिसाफ से ले लिजेगा और थोड़ा सा अधरक के टुकड़े हैं थोड़ा धनिया पत्ता है धनिया पत्ता और मिर्ची आप अपने हिसाफ से दे सकते कम यह जादा कर सकते हैं मैं इसको अच्छे से काट लोंगी फिर मैं काट के आपको दिखाते हूं देखिए दधीए दोस्तों प्याज का यह यह हिस्सा है यह हिस्सा नहीं खाना चाहिक काट के निकाल दिना का अच्छा नहीं होता है पनीर को मैं कद्दू कस कर लेती हूं इसको क्रॉस कर रही हूं देखिए दोस्तों सब मेरे कटके तयार हो चुका है अब मैं एकी साथ सब को मिला लूंगी मसाला वेगरा डालके फिर मैं पराठा बनाने की तयारी करूंगी अब मैं इसको इसमें डाल देती हूं पहले पनीर को अब ये प्याज मिर्ची मिर्ची आपने हिसाब से दीजिएगा बच्चे को क्यों ज्यादा मिर्ची पसंद नहीं होता है ये धनिया पत्ता ये अद्रक को मैंने कद्दुकस कर लिया है थोड़ा सा एक चमच दे देती हूं मैं धनिया पौडर्ट इसमें थोड़ा कट्टा कट्टा आएगा अच्छा लगेगा थोड़ा सा में गरम मसाला पौडर भी डाल देती हूं थोड़ा से ही दूंगी ज्यादा नहीं दूंगी अब ये थोड़ा सा अजवाइन भी है इसको मैं ऐसे क्रस्ट करके डालूंगी तक ही इसकी फ्लेवर अच्छे से आ जाए स्वादानुसर नमग डाल दीजिएगा थोड़ा सा बटर भी डाल देती हूं अब चाहे तो घी भी डाल सकती है इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लोगी देखिए अब यह मेरा लगब मिक्स हो गया है अब मैं इसको गोला बना लूंगी छोटी-छोटी तक देखिए दोस्तों यह 20 मिनट हो गया है मैंने आटा को पहले 20 मिनट पहले गुत के रख दिये थे आप में थोड़ा सा इसको ऐसे ऐसे मिला लूंगी अब फिर इसको गो अब इसको ऐसे करके मैं कटोरी बना लूंगी तेभी मैं इसको बरपाऊंगी अच्छे से बड़ा सा कटोरी बनाऊंगी इसको ऐसे करके दबा दबा के अच्छे से भर लूंगी इसको ऐसे करके अच्छे से मोर लूंगी ताकि निकल ना जाए फिर इसको ऐसे करके दबा दूंगी देखिए कितने सुन्दर लग रहे हैं कि एक तार दखाए लोग ऐसे जरूर ट्राय करेंगा एक बड़ रहे दर में वह बहुत पसंद है और वीडियो अगर पसंद आये तो लाइक शेर जरूर कीजिएगा और आपकी यूटुबर को जो बनाती थी बनाएगी कुछ दिन में उसको अच्छे से सपोर्ट करिएगा जैसे पहले सपोर्ट करते आये हैं यह सब वीडियो में भी सपोर्ट करते रही है बहुत जल्दी हो आप लोग के सामने आएगी और आप लोग को नए नए रेसिपी देगी एक गोला बना के तयार कर ली हूँ अब मैं इसको बेलने जा रही हूँ देखिए दोस्तों यह बेल बेल के पूरा हो गया है अब मैं इसको तवा में रख देती हूँ अब रिफाइल यह घी से भी शेख सकते हैं आपको जो पसंद हूँ देखिए इतना अच्छे से एक पक गया पकर आया है यह देखिए धावे इस्टाइल में पनीद पराटा के घर पे ही आप लोग लोग उठाइए और बच्चे को भी खिलाइए और टेस्टी लगता यह खाने में ट्राइ जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक से जरू बाड बहुलिएगा देखिए दोस्तो यह मेरा पनीद पराठा बनके मेरा तयार हो गया है गर्मा गरम खाने के लिए तयार है सेजवन चटनी दही मीटा दही है यह आप लोक चाहें चुए तो खट्टा दही भी खा सकते है अगरम अगरम बनाईए और घर में खाईए दोस्तों को भी खिलाईए और वीडियो को लाइक सेर करिए धन्यवाद